Hello everyone, I am doctor Disha, your biology guru. आज का अपना जो टॉपिक है वो है बायोमोलिक्यूल मीन्स जैविक अणु। आज उसका अपन पार्ट फर्स्ट देखने जा रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। बायोमोलिक्यूल स्टार्ट करने से पहले अपन उन पॉइंट्स को देख लेते हैं जो अपने को स्टडी करने हैं। तो सबसे पहला अपन जो पॉइंट डिस्कस करेंगे वो होगा introduction about biomolecules. Okay, second point अपना रहेगा how to analyse chemical composition. Third point है primary and secondary metabolites, carbohydrates, amino acids, proteins, lipids, nucleic acids, dynamic state of body constituents means concepts of metabolism, the living state, enzymes and then some important points. तो आज अपने जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा introduction and how to analyse chemical composition. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो वेरी फर्स्ट जो अपना टॉपिक है वो है इंट्रोडक्शन। तो बायोमोलिक्यूल क्या है उसके बारे में लिखा है यहाँ पे। जो बायोमोलिक्यूल वर्ड है मीन्स जो जैविक अणु जो वर्ड है वो दो वर्ड से, दो पार्ट से मिलके बना है। एक वर्ड है इसमें बायो और दूसरा है मॉलिक्यूल्स। ओके, तो बायो कहीं पे भी बायो वर्ड आता है तो उसका मीन क्या होता है? लिविंग सिस्टम, कोई जीवित तंत्र। और अपनी बॉडी में अपनी जो लिविंग सिस्टम की जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो क्या है? सेल है, है ना। सेल के अंदर प्रोटोप्लाज्म प्रेजेंट होता है लिविंग सेल के अंदर, है ना। देन उसके बाद में मॉलिक्यूल्स मीन्स एनी सब्सटेंसेस। तो अपन बायोमोलिक्यूल का जो वर्ड है बायो एंड मॉलिक्यूल, उससे कोरिलेट कर सकते हैं इनके मीन को। जैसे बायो मीन्स लिविंग सिस्टम और मॉलिक्यूल्स मीन्स एनी सब्सटेंसेस। तो इसकी डेफिनेशन क्या बनती है बायोमोलिक्यूल्स की? Any substances which are present in living system, वो जो भी पदार्थ जो कि एक जीवित तंत्र के अंदर उपस्थित हो उसको अपन क्या बोलेंगे? बायोमोलिक्यूल्स यानी जैविक अणु। अब मॉलिक्यूल्स अपने सेल के अंदर या अपनी आ, कोई भी लिविंग बॉडी है, चाहे ह्यूमन हो, चाहे एनिमल हो, चाहे प्लांट हो, तो उसकी सेल के अंदर, उसकी लिविंग बॉडी के अंदर कौन कौन से बायोमोलिक्यूल्स मिल सकते हैं? तो जनरली अपन देखते हैं तो दो तरह की कैटेगरी अपन यहाँ पे देख सकते हैं। पहली है ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स यानी कार्बनिक यौगिक, कार्बनिक अणु। तो अपने अंदर या किसी भी लिविंग सेल के अंदर, लिविंग बॉडी के अंदर ऑर्गेनिक कंपाउंड के फॉर्म में, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में कौन कौन से सब्सटेंस प्रेजेंट होते हैं? प्रोटीन, Carbohydrate, fat, nucleic acid. Means ये जितने भी कंपोनेंट्स है वो नेचर में कैसे है? हाइड्रोकार्बन है। वो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर के बने हैं, इसलिए इनको अपन ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल की या ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की कैटेगरी में रख रहे हैं। नेक्स्ट है इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, मींस अकार्बनिक यौगिक। तो इसमें ऐसे कंपाउंड्स, ऐसे मॉलिक्यूल, ऐसे यौगिक आते हैं जो कि नेचर में हाइड्रोकार्बन नहीं होते। मींस कौन कौन से? मिनरल्स, आयंस एंड वाटर। तो ये सारे क्या हैं? इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं। और ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक टाइप के सब्सटेंसेस अपने बायोमोलिक्यूल के अंदर कंसिडर होते हैं। लेकिन अपन जनरली बात करें तो बायोमोलिक्यूल्स में मेनली अपन ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को स्टडी करते हैं। क्लियर? तो चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पे बायोमोलिक्यूल की डेफिनेशन दे रखी है। तो बायोमोलिक्यूल यानी जैविक अणु क्या होते हैं? All the carbon compounds that we get from living tissues can be called biomolecules. Hindi में भी लिख रखा है, सभी कार्बन के यौगिक जिनको हम सजीव ऊतकों से प्राप्त करते हैं इनको जैविक अणु कहते हैं, या फिर यूँ कह सकते हैं, यूँ एक्सप्लेन कर सकते हैं कि वो सारे ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, मेनली अपन किसकी बात करते हैं? ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की। तो वो सारे ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो कि एक लिविंग सिस्टम के अंदर प्रेजेंट होता है, एक लिविंग सेल, लिविंग टिश्यू है ना, लिविंग बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है, और वो उसकी, उसके कंपोनेंट्स बनाते हैं, उसके स्ट्रक्चर और फंक्शनल कंपोनेंट्स बनाता है, उसको अपन बोलते हैं बायोमोलिक्यूल्स। क्लियर? नेक्स्ट अपन देखते हैं how to analyse chemical composition. तो अपन ने यहाँ पे दो तरह के पार्ट ले रखे हैं। प्लांट बॉडी को रिप्रेजेंट करने के लिए अपने लीफ ले ली, प्लांट का एक पार्ट ले लिया जिसको अपने लीफ बोला है यहाँ पे, और एनिमल का एक पार्ट ले लिया जिसको अपने लीवर पीस बोला है। क्लियर? तो इन दोनों जो पार्ट है, एक प्लांट का और एक एनिमल का, तो इनका कंपोजिशन कैसा है, इनके अंदर कौन-कौन से बायोमोलिक्यूल्स प्रेजेंट है, उसको एनालाइज करने की टेक्निक यहाँ पे बताई गई है। तो सबसे पहला अपन एग्जाम्पल लेते हैं लीफ का। तो किस तरीके से अपन किसी प्लांट की लीफ या किसी भी पार्ट से उसके अंदर प्रेजेंट बायोमोलिक्यूल के कंपोजिशन को पता कर सकते हैं, वो टेक्निक यहाँ पे बताई गई है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले अपने को क्या करना है, एक लीफ लेनी है या प्लांट का कोई भी पार्ट जिसका अपने को कंपोजिशन पता करना है वो लेना है, और लेने के बाद में उसको पेसल एंड मोटार की हेल्प से उसको पीस लेना है। ठीक है, तो अपन पहले क्या करेंगे, इस लीफ को इस पेसल मोटार के अंदर डाल देंगे। देन उसके बाद में एक एसिड लेंगे जिसका नाम है टी सी ए। इसका फुल फॉर्म होता है trichloro acetic acid, trichloro acetic acid.
इस एसिड को भी इस पेसल एंड मोटार के अंदर डाल देते हैं। देन उसके बाद में इसको पेसल मोटार की हेल्प से एकदम अच्छे से मिक्स करते हैं और एक स्लरी बनाते हैं, एक काढ़ा बनाते हैं। अब ये काढ़ा जो है वो सेमी सॉलिड नेचर का होगा, मीन्स इसके अंदर सॉलिड कंपोनेंट और लिक्विड कंपोनेंट होंगे। कुछ कंपोनेंट उस एसिड में डिसॉल्व हो जाएँगे, कुछ नहीं हो पाएँगे। तो जो भी स्लरी बनती है अब उसको एक एपरेटस की हेल्प से छानते हैं। तो पहले इस एपरेटस को देख लेते हैं कि ये कैसे बना हुआ होता है। नीचे की तरफ एक फ्लास्क या बीकर रहता है और देन ऊपर की तरफ एक कॉटन का क्लोथ यूँ कह सकते हैं या चीज क्लोथ या फिल्टर पेपर रख दिया जाता है। देन उसके बाद में जो स्लरी बनी है उसको इसके अंदर डाला जाता है। अब अपने को एक चीज यहाँ पे देखने को मिलती है कि जो स्लरी के अंदर वो पार्ट जो कि इस फिल्टर पेपर या चीज पेपर या फिर ये जो कॉटन क्लोथ है उसके पोर साइज से छोटा होगा वो तो नीचे की तरफ आ जाएगा। क्लियर? और जो इसके पोर साइज से बड़ा होगा वो ऊपर की तरफ इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। ये वैसा ही है जैसा कि अपन चाय को छानते हैं, तो जो चाय के छलनी से छोटे साइज के जो भी सब्सटेंसेस होते हैं वो कप के अंदर आ जाते हैं, जिसमें अपनी मेनली चाय इंक्लूड होती है। और जो चाय के जो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं बड़े हैं, जो छलनी के पोर से बड़े साइज के हैं, उसमें इकट्ठा हो जाते हैं, जैसे चाय पत्ती, अदरक वगैरह हो गई। तो वैसे ही जो स्लरी के जो बड़े बड़े सब्सटेंसेस हैं वो तो ऊपर की तरफ रह जाएँगे और जो उसके पोर साइज से छोटे हैं वो नीचे की तरफ आ जाएँगे। तो यहाँ पे अपने को ये जो नीचे की तरफ फ्लास्क के अंदर जो पोर्शन मिलता है, इस पोर्शन को अपन बोलते हैं एसिड सॉल्यूबल पूल या फिर अम्ल विलय अंश। इसको ऐसा क्यों बोला गया? क्योंकि जो टीसीए एसिड अपन ने डाला था, ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड, उसके अंदर लीफ के कुछ कंपाउंड्स जो थे, कुछ मॉलिक्यूल्स जो थे, वो उसके अंदर डिसॉल्व हो गए और डिसॉल्व होकर के यहाँ पे एसिड सॉल्यूबल पूल के अंदर आ गए। क्लियर? लेकिन कुछ पार्ट ऐसा भी था जो कि डिसॉल्व नहीं हुआ और वो ऊपर की तरफ रह गया, छना नहीं, इसलिए उस पोर्शन को अपन ने क्या बोला? एसिड इनसॉल्युबल पूल या फिर अम्ल अविलय अंश। तो अपने को जब इस स्लरी को, इस स्लरी को जो यहाँ पे बनी है, स्लरी को जब अपन छानते हैं, इसको स्लरी मीन्स काढ़ा, तो इस काढ़े को जब छानते हैं तो अपने को दो पार्ट देखने को मिलते हैं। एक जो नहीं छनता उसको अपन बोलते हैं एसिड इनसॉल्युबल, और जो छन के नीचे आ जाता है उसको अपन फिल्ट्रेट या निष्यंद या फिर एसिड सॉल्युबल पूल बोलते हैं। अच्छा, एसिड इनसॉल्युबल पूल को अपन है ना रिटेंटेट या फिर अनिष्यंद बोलते हैं, क्योंकि वो छनता नहीं है, वो ऊपर की तरफ इकट्ठा हो जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। क्लियर? एक चीज यहाँ पे और ध्यान भी रखनी है अपने को कि जो ऊपर की तरफ एसिड इनसॉल्युबल पोर्शन के अंदर रह गया, ऊपर की तरफ इकट्ठा रह गया, अनिष्यंद पार्ट जो है वो ऊपर क्यों रहा? क्योंकि उसका साइज बड़ा था। साइज बड़ा था मतलब इसका मॉलिक्यूलर वेट भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो इनका मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है? इनका मॉलिक्यूलर वेट होता है टेन थाउजेंड डाल्टन से भी ज्यादा, दस हजार डाल्टन से भी ज्यादा इनका वेट रहता है। ओके, लेकिन जो एसिड सॉल्युबल है उनका साइज छोटा है, साइज छोटा है मीन्स वो क्या है, तो वो उनका मॉलिक्यूलर वेट क्या है, ऑब्वियसली कम होगा। तो इनका मॉलिक्यूलर वेट जो है 18 टू 800 डाल्टन के अप्रॉक्स रहता है, मतलब 1000 डाल्टन से कम रहता है। क्लियर? तो इस तरीके से अपन किसी प्लांट के पार्ट के अंदर क्या-क्या प्रेजेंट है उसको एक दो पार्ट से सेपरेट कर सकते हैं। एक पार्ट वो एसिड इनसॉल्युबल पूल और सेकंड जो है एसिड सॉल्युबल पूल। देन उसके बाद में इन दोनों पार्ट का अपन केमिकल एनालाइज करते हैं। कैसे करते हैं आगे अपन देखेंगे। नेक्स्ट है, ये तो था अपने प्लांट के लिए। सेकंड अपन वैसा ही वैसा प्रोसीजर यूज करते हैं एनिमल पीस के लिए, और यहाँ पे अपन ने एनिमल पीस के रूप में लीवर का टुकड़ा लिया है, लीवर का टिश्यू ले लिया, और इसको अपन ने वैसे ही स्पेशल मोटार की हेल्प से और देन उसके बाद टीसीए जो एसिड है उसकी हेल्प से उसको क्या किया, आ, आ, इसकी चटनी टाइप की बनाई, उसकी स्लरी बनाई। देन उसको फिर से अपन उस एपरेटस में डालते हैं, छानते हैं, जो नीचे छन जाता है उसको अपन एसिड सॉल्युबल पूल बोलते हैं, जो नहीं छनता उसको अपन एसिड इनसॉल्युबल पूल के नाम से जानते हैं। और उनका भी जो मॉलिक्यूलर वेट है वो लगभग इसी कैटेगरी का रहता है। क्लियर? अब अपन देखते हैं कि इसको कैसे आगे इसका क्या फ्यूचर रहता है और इनका अपन करते क्या है, जो एसिड इनसॉल्युबल पूल है और एसिड सॉल्युबल पूल है, इनका अपन क्या करते हैं आगे वो देखो। तो यहाँ पे दे रखा है कि जो ऊपर की तरफ जो पार्ट नहीं छना, यानी जो एसिड इनसॉल्युबल पूल है और जो एसिड सॉल्युबल पूल है जो छन गया, इन दोनों के अंदर क्या है, मेनली ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है। तो इन ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स का अपन क्या करते हैं, फिर केमिकल एनालिसिस करते हैं। बहुत सी अलग-अलग टेक्निक्स होती है जिसकी हेल्प से अपन इनके इनके अंदर प्रेजेंट जो बायोमोलिक्यूल्स हैं या जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं उनका अपन क्या करते हैं, एनालिसिस करते हैं और उसका एनालिसिस करके अपन वेरियस केमिकल सब्सटेंसेस को डिटेक्ट करते हैं कि भाई इसके अंदर क्या है, भाई एसिड सॉल्युबल पूल जो मिला इसके अंदर क्या क्या है, एसिड इनसॉल्युबल पूल मिला इसके अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स है, वो सारे एनालाइज करते हैं। क्लियर? इस तरीके से अपन किसी भी लिविंग टिश्यू की लिविंग टिश्यू के अंदर कौन कौन से ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस प्रेजेंट होते हैं वो डिटेक्ट करते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे टेक्निक बता दी है, लिख भी दी है कि by performing a chemical analysis, chemical analysis का मीन्स होता है रासायनिक विश्लेषण। The various biomolecules that are found in living tissue means a vegetable और a piece of liver. देखो यहाँ वेजिटेबल क्या इंडिकेट कर रहा है, प्लांट के किसी पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, और पीस ऑफ लीवर का मतलब क्या है, वो एनिमल के किसी पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है। Clear? Can be studied means ये कहना चाह रहा है कि अपन केमिकल एनालिसिस के लिए अपन प्लांट का या एनिमल का कोई पोर्शन लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट लिखा है when a living tissue is grinding in trichloroacetic acid, जिसको अपन टीसीए बोलते हैं, इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, यहाँ पे क्लोरीन के थ्री एटम कार्बन के साथ अटैच रहते हैं। देन उसके बाद में यहाँ पे अपने को एसिड एसिडिक ग्रुप जो सी ओ ओ एच है वो देखने को मिलता है। तो नॉर्मल जो एसिटिक एसिड होता है उसके जो सेकंड नंबर कार्बन पे जो यहाँ पे एक कार्बन एक्स्ट्रा है जो कि गलत है, जो नॉर्मली जो एसिटिक एसिड होता है मैं आपको यहाँ बताता हूँ, सी ओ ओ एच, उसमें तीन हाइड्रोजन की जगह पे यहाँ पे क्लोरीन आ जाता है। ठीक है, इसलिए इसको अपन क्या बोलते हैं, ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड। तो यहाँ पे लिखा है when a living tissue is grinding in TCA using a mortar and pestle a thick slurry is form. तो एक uh, गाढ़ा घोल जो है वो बन जाता है। क्लियर? नेक्स्ट लिखा है this slurry when strained through cheese cloth और cotton gives two fraction. One is the filtrate which is called acid soluble pool where thousands of organic compounds are found. तो जब अपन उस स्लरी को, उस गाढ़े घोल को आ, कपड़े से या मोम जामे से, जिसको अपन चीज क्लोथ और कॉटन क्लोथ बोलते हैं, उसकी हेल्प से जब हम छानते हैं तो जो पार्ट छन के नीचे आ जाता है उसके अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स यानी कार्बनिक पदार्थ उपस्थित होते हैं। क्लियर? जिसको अपन बोलते हैं एसिड सॉल्युबल पूल। नेक्स्ट लिखा है the other fraction is called the retentate, मतलब अनिश्चंत, और the acid insoluble pool where compounds like protein, nucleic acid, polysaccharide etcetera are found. अब स्लरी का यानी गाढ़े घोल का वो पोर्शन जो छनता नहीं है, ऊपर की ऊपर की तरफ रह जाता है, उसको रिटेंटेट या फिर अनिश्चंत कहते हैं। और उसके अंदर macromolecules like proteins, nucleic acid, पॉलीसेक्राइड वगैरह प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट अपनी जो टेक्निक है वो है how to analyse chemical composition. तो पहला जो अपन ने कंपोजिशन देखा उसके अंदर अपन ने ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को देखा था कि कैसे अपन किसी भी लिविंग पार्ट से, लिविंग टिश्यू से, आ, किसी लिविंग टिश्यू के अंदर कौन से बायोमोलिक्यूल्स प्रेजेंट है, तो किस तरीके से प्रोसेस करना है, वो सारी टेक्निक देखी। अब अपन देखेंगे इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के लिए। तो किसी भी लिविंग टिश्यू के अंदर कौन-कौन से इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं और उसको अपन कैसे एनालाइज कर सकते हैं, वो इस टेक्निक के थ्रू देखेंगे। तो सबसे पहले वही करना है अपने को, जिस लिविंग टिश्यू को अपने को स्टडी करना है उसको अपन को लेना है। जैसे यहाँ पे अपन ने लीफ को ले लिया, ठीक है, लीफ अपना वो लिविंग टिश्यू हो गया, प्लांट का एक पार्ट हो गया जिसको अपन को स्टडी करना है। इसकी, इसके अंदर कौन-कौन से इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं वो सारे अपने को देखना है। अब अपन क्या करते हैं, जो लीफ है उसके अंदर अब आपको पता है लीफ के अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, ठीक है, इसके साथ में वाटर भी प्रेजेंट है और इसके साथ में इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस भी प्रेजेंट है। इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस का मतलब क्या होता है? अकार्बनिक पदार्थ। मतलब इस लीफ के अंदर, इस पत्ती के अंदर कार्बनिक पदार्थ, जल और अकार्बनिक पदार्थ भी उपस्थित है, ठीक है। तो अपने को अब क्या, किसको एनालाइज करना है? ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को। तो अपने को इन दोनों को एलिमिनेट करना होगा, यहाँ से हटाना होगा इस लीफ से, ऑर्गेनिक और वाटर को। तो कैसे अपन इसको हटाते हैं? तो सबसे पहले अपन इसको एक हॉट एयर ओवन करके एक मशीन होती है, उसके अंदर एक दिन के लिए अपन इस लीफ को रख देते हैं, पेट्री डिस्क के अंदर डाल करके इसको इसके अंदर रख देते हैं और एक दिन के लिए इसको छोड़ देते हैं। तो पूरा एक दिन जब ये इसके अंदर रहता है तो इसकी, इस मशीन की हेल्प से, जिसको अपन हॉट एयर ओवन कहते हैं, इससे पूरा का पूरा जो वाटर है वो इवोपरेट होकर के बाहर निकल जाता है। अब जो अपने को यहाँ से लीफ मिलेगी, इस हॉट एयर ओवन से प्रोसेस हुई हुई जो लीफ मिलेगी, उसके अंदर जीरो परसेंट वाटर होगा, उसके अंदर पानी नहीं होगा। अब उसका अपन वेट ले लेंगे, तो यहाँ से अपन कह सकते हैं कि वहां से वाटर जो है वो इवोपरेट हो गया, वाष्पित हो गया। तो अब अपने पास जो टिश्यू मिलेगा, यानी ये जो लीफ मिलेगी, उसके अंदर जल नहीं होगा, वाटर नहीं होगा। तो अब उसका अपन वेट लेंगे तो उस वेट को अपन क्या बोलेंगे? ड्राई वेट। क्या बोलेंगे? ड्राई वेट। क्यों? क्योंकि उसमें से जो वाटर कंपोनेंट है वो इवोपरेट हो चुका है। क्लियर? अब ड्राई वेट लेकर के देन उसके बाद में उस टिश्यू को अपन क्या करेंगे? जलाएंगे। तो जब उस टिश्यू को अपन कंप्लीटली जला देते हैं तो उस टिश्यू के अंदर जितना भी ऑर्गेनिक मटेरियल होता है वो क्या हो जाता है, गैसेस फॉर्म में आकर के उड़ जाता है। तो यहाँ लिखा हुआ है कि वो जो टिश्यू है जिसको अपन ने यूज लिया है, जिसका अपने को कंपोजिशन निकालना है, जैसे यहाँ पे अपन ने लीफ लिया, उसको अपन बहुत हाई टेम्परेचर पे गर्म करते हैं तो उसके अंदर जितने भी कार्बन कंपाउंड होते हैं वो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं और वो गैसेस फॉर्म में निकल जाते हैं। जैसे कि गैसेस फॉर्म में मैं बात करूं जैसे CO2, तो वो CO2 के फॉर्म में उड़ जाते हैं। क्लियर? तो पीछे क्या बच जाता है, तो अपन ने ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को भी क्या कर दिया, एलिमिनेट कर दिया, और वाटर को तो पहले ही हटा दिया था इस हॉट एयर ओवन की हेल्प से। तो पीछे क्या बचा, पीछे बचा राख, ऐश। ठीक है, और इस ऐश को जब एनालाइज करते हैं तो अपने को पता चलता है कि इसके अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स प्रेजेंट है, जैसे कैल्शियम, फॉस्फोरस, है ना, मैग्नीशियम, तो कौन-कौन से एलिमेंट्स इसके अंदर प्रेजेंट है वो इस ऐश को, इस राख के जो एनालिसिस करते हैं उससे अपने को पता चल जाता है। क्लियर? तो इस तरीके से अपन आ, आ, किसी कंपाउंड का, किसी टिश्यू का आ, अपन स्टडी करते हैं। इसी तरीके से अपन लिविंग टिश्यू के लिए जो एनिमल का लिविंग टिश्यू है, जैसे यहाँ लीवर पीस है, तो इसका भी ऐसे ही ड्राई करेंगे, इससे पूरा वाटर इवोपरेट कर देंगे, जो ड्राई होगा, जो एकदम अपने को नेक्स्ट स्टेप पे जो मिलेगा वो एकदम उस पर वाटर नहीं होगा, सारा वाटर उड़ जाएगा। फिर उसको जलाएंगे, उसमें से जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस हो गए वो गैसेस फॉर्म में उड़ जाएंगे और पीछे जो रह जाएगी उसको अपन राख बोलेंगे, और उसके अंदर उसके जितने भी मिनरल्स वगैरह, आयंस वगैरह होंगे वो इसके अंदर प्रेजेंट मिलेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से अपन प्लांट, एनिमल या किसी भी लिविंग टिश्यू की स्टडी कर सकते हैं, उसके केमिकल कंपोजिशन की स्टडी कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट टेक्निक को लिख दिया है, हाउएवर इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स, अकार्बनिक तत्व and compounds are also present in the living organism which can be known with the help of a technique uh, called ash analysis और राख का विश्लेषण। तो यहाँ पे ये बताना चाह रहा है कि कोई भी uh, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर किस प्रकार के ऑर्गेनिक एलिमेंट्स प्रेजेंट है, किस प्रकार के अकार्बनिक तत्व प्रेजेंट है, उसको अपन कैसे जज करेंगे, कैसे एनालाइज करेंगे, उसकी एक टेक्निक है जिसको अपन बोलते हैं ऐश एनालिसिस और राख का विश्लेषण। यानी इस टेक्निक की हेल्प से अपन किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिविंग टिश्यू के अंदर कौन-कौन से इनऑर्गेनिक या अकार्बनिक तत्व प्रेजेंट है उसको अपन पता कर सकते हैं। कैसे करते हैं? A small amount of a living tissue, जिसमें अपन लीफ या लीवर का पीस ले रहे हैं और वो जो पीस है वो उसका क्या है, ड्राई वेट नहीं है, उसका वेट वेट है, मीन्स नम बाहर है, यानी उसके अंदर वाटर प्रेजेंट है। क्लियर? तो उसको अपन क्या कर लेते हैं, सबसे पहले उसका वेट ले लेते हैं, देन उसके बाद में अपन हॉट एयर ओवन की हेल्प से उसको ड्राई कर देते हैं, सुखा देते हैं। मतलब उसका अब क्या कर दिया अपन ने, उसको एकदम ड्राई कर दिया। तो अब अपने को जो पार्ट मिलेगा, चाहे लिविंग टिश्यू का, चाहे वो लीफ हो, चाहे वो लीवर का पीस हो, उसके अंदर अब कोई तरह का वाटर नहीं है। अब उसका वेट अपन मेजर करेंगे तो उसमें क्या आ जाएगा, वो ड्राई वेट होगा। तो पहले जो वेट था जिसको अपन ने वेट वेट बोला, और अब जो अपन ड्राई करने के बाद वेट ले रहे हैं उसको अपन ने ड्राई वेट बोला, उन दोनों का जब डिफरेंस निकालेंगे तो वो जो डिफरेंस आएगा उस वो वाटर के अमाउंट को रिप्रेजेंट करेगा। क्लियर? नेक्स्ट है ऑल द वाटर इवोपरेट्स। जाहिर सी बात है कि जब अपन हॉट एयर ओवन की हेल्प से जो टिश्यू है उसको ड्राई करेंगे तो उसमें से सारा वाटर इवोपरेट हो जाएगा, वाष्पित हो जाएगा। Then the remaining material gives dry weight, तो उससे अपने को शुष्क भार मिल जाएगा। फिर उसका डिफरेंस निकालेंगे तो अपने को वाटर का अमाउंट मिल जाएगा। क्लियर? देन उसके बाद में when this tissue is fully burnt the carbon compounds are oxidized to gaseous form like CO2, water vapor and are removed and the remnant is called ash. तो बताया था मैंने कि जब अपन टिश्यू को जलाते हैं तो उसमें से जितने भी ऑर्गेनिक कार्बनिक पदार्थ हैं वो इवोपरेट मतलब उड़ जाते हैं गैसियस फॉर्म में, है ना, जैसे CO2। देन उसके बाद में पीछे जो रह जाता है इसको अपन राख बोलते हैं, ऐश बोलते हैं। This ash contains many inorganic elements like calcium, magnesium, etcetera. Clear? तो अपन ने अभी तक मेथड देखा कि अपन ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक जो एलिमेंट्स है, जो कंपाउंड्स है, तो कैसे स्टडी कर सकते हैं। उसमें से सबसे पहले अपन कवर करेंगे इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स के बारे में। लिखा हुआ है प्रोटोप्लाज्म जो होता है उसके अंदर लगभग 34 एलिमेंट्स प्रेजेंट रहते हैं। उसमें से 13 एलिमेंट्स ऐसे हैं जो कि अपनी बॉडी के लिए इसेंशियल है। क्लियर? कौन कौन से हैं? Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, chloride, calcium, phosphorus, sodium, potassium, sulphur, magnesium, iodine and iron. Clear? तो ये कुछ एलिमेंट्स हैं जो अपनी बॉडी में रिक्वायर्ड रहते हैं। उसमें भी carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen सबसे ज्यादा यूज आते हैं, तो ये मेजर एलिमेंट के फॉर्म में जाने जाते हैं। और उनमें से भी अपन बात करें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इन तीनों एलिमेंट्स को अपन फ्रेमवर्क एलिमेंट्स के नाम से जानते हैं। मतलब ये अपने बॉडी के फ्रेमवर्क को बनाएगा, अपने बॉडी के ढांचा को बनाएगा। यानी अपनी बॉडी के अंदर जितने भी जनरली अपने को टिश्यू देखने को मिलते हैं वो मेनली कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके बनते हैं, इसलिए इनको अपन फ्रेमवर्क एलिमेंट्स के नाम से जानते हैं।
कोई कुछ भी देखो, चाहे अपने अंदर कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है है ना, और फैट है, ये सब इन्हीं से मिलके बनते हैं, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। इसलिए इनको अपन क्या बोलते हैं, फ्रेमवर्क एलिमेंट्स। नेक्स्ट है ट्रेस एलिमेंट्स। अब अपनी बॉडी के अंदर कुछ एलिमेंट्स ऐसे भी होते हैं जो सूक्ष्म मात्रा में होते हैं, ट्रेस अमाउंट में होते हैं। कौन कौन से? Copper, cobalt, Mn, manganese, zinc, boron, vanadium, chromium, tin, silicon, fluorine, molybdenum, nickel, selenium, arsenic etcetera. Okay, तो ये कुछ इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स होते हैं। अब ये जो एलिमेंट्स मिलते हैं इनके क्या फंक्शन है वो अपन यहाँ पे देखने जा रहे हैं। तो सबसे पहला जो आ रहा है वो आ रहा है कैल्शियम। जो कैल्शियम है उसका एक लिविंग सिस्टम के अंदर क्या-क्या फंक्शन होते हैं, तो यहाँ प्लांट और एनिमल दोनों को ही इंक्लूड किया है। जितने भी हैं उसमें जो जो फंक्शन जैसे इसके इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पे दिए गए हैं। सबसे पहले कैल्शियम की बात करें तो कैल्शियम जो है वो बोन और टीथ का कंपोनेंट होता है। नेक्स्ट, ब्लड क्लोटिंग में कैल्शियम हेल्प करता है। मसल कॉन्ट्रैक्शन हो या फिर नर्व और मसल एक्साइटमेंट हो या एक्साइटेशन हो, वो जो फिनोमिनास है वो भी कैल्शियम ही रेगुलेट करता है। नेक्स्ट है एंजाइम एक्टिवेटर। तो कैल्शियम जो है बहुत से एंजाइम का एज ए एक्टिवेटर की तरह बिहेव करता है। जैसे एक एंजाइम होता है एडिनाइल साइक्लेज, उसमें calcium as a activator work करता है। नेक्स्ट है it acts as secondary messenger and जो सिनेप्स होता है उसमें भी ये हेल्प करता है। तो कहने का मीन्स ये है कि जब आपने देखा होगा कि कोई भी हार्मोन एक्ट करता है किसी सेल पे, तो एज ए सेकेंडरी मैसेंजर वहां पे कैल्शियम रिलीज होता है और वो सेल की मेटाबॉलिक एक्टिविटी को रेगुलेट करता है। क्लियर? इसलिए इसको अपन सेकेंडरी मैसेंजर के नाम से जानते हैं। और जब सिनेप्स वाली प्रोसेस होती है तो उसमें कैल्शियम जब तक नहीं आता तब तक सिनेप्टिक जो फॉलिकल्स है वो रप्चर नहीं होती और न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज नहीं होता, और जब तक न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज नहीं होगा तो इंपल्स आगे कंडक्ट नहीं होगा। क्लियर? तो ये फंक्शन थे कैल्शियम के। सेकंड है सोडियम। सोडियम जो है ऑस्मोटिक रेगुलेशन करता है, यानी अपने शरीर के अंदर जो परासरण नियमन है उसका काम सोडियम करता है। नेक्स्ट है helps in active and passive transport like sodium potassium ATPase pump. Yes, आपने देखा होगा कि अपने जो सेल्स होती हैं उसके ऊपर बहुत सारी ऐसी ट्रांसपोर्टरी प्रोटीन्स प्रेजेंट होती है, है ना, उसके थ्रू मॉलिक्यूल्स सेल के अंदर या बाहर जा सकते हैं। तो उसमें सोडियम आयन जो है वो इम्पोर्टेंट रोल निभाता है, जिसमें बहुत से मॉलिक्यूल के ट्रांसपोर्टेशन में ये हेल्प करता है। इस तरीके से एक पंप होता है, आपने जब नर्व इम्पल्स कंडक्शन देखा था तो वहाँ पे एक सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप देखा होगा, उसके अंदर भी जो सोडियम वगैरह है वो क्या करते हैं, बाहर आता है, तो उसमें भी सोडियम का रोल रहता है। नेक्स्ट है impulse conduction along with potassium. तो यहाँ पे आपने देखा होगा जब भी इम्पल्स कंडक्शन वाली प्रोसेस होती है उसमें सोडियम और पोटेशियम मिलकर के जो इलेक्ट्रिक चार्ज है उसको चेंज करते हैं, जिसकी वजह से इम्पल्स कंडक्ट होते हैं। कर दे रखा है पोटेशियम एज ए इलेक्ट्रोलाइट से वर्क करता है, इम्पल्स कंडक्शन में सोडियम के साथ आकर के इम्पल्स कंडक्शन में हेल्प करता है और आयन बैलेंस का भी काम करता है। सोडियम पोटेशियम एक दूसरे के क्या होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, ठीक है। जब सोडियम का एब्जॉर्प्शन बढ़ाना होता है तो पोटेशियम के एक्सक्रीशन को बढ़ाना पड़ता है। इसका जस्ट रिवर्स भी आ, सही है। मीन्स जब पोटेशियम को एब्जॉर्ब करना होता है तो उस समय बॉडी जो है उसी रेशियो में सोडियम को एलिमिनेट भी करती है। नेक्स्ट है आयरन। आयरन के क्या फंक्शन है, लिखा है कंपोनेंट ऑफ हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन का कंपोनेंट होता है। साइटोक्रोम ऑक्सीडेज एंजाइम, एक एंजाइम होता है साइटोक्रोम ऑक्सीडेज एंजाइम, ठीक है, उसमें भी आयरन एज ए कंपोनेंट रहता है। Then aconitase and catalase enzyme का भी आयरन जो है कंपोनेंट रहता है। नेक्स्ट है सल्फर। तो सल्फर का क्या यूज है, आपने इंसुलिन और इम्यूनोग्लोबिन की स्ट्रक्चर देखी होगी, उनकी स्ट्रक्चर में डाइसल्फाइड बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं और उनमें सल्फर प्रेजेंट रहता है। यहाँ पे सल्फर का रोल है। देन उसके बाद में बहुत से अमाइनो एसिड ऐसे होते हैं जिनके अंदर सल्फर प्रेजेंट होते हैं, जिसमें से मैं आपको बताऊं मिथियोनिन और सिस्टिन ऐसे दो अमाइनो एसिड है जिसके अंदर सल्फर प्रेजेंट रहता है। नेक्स्ट है क्लोराइड आयन। क्लोराइड आयन क्या करता है, पीएच बैलेंस करता है और अपनी बॉडी का जो ऑस्मोटिक रेगुलेशन है यानी परासरण नियमन है उसको कंट्रोल करता है। नेक्स्ट अपन बात करें मैग्नीशियम की, तो मैग्नीशियम के क्या क्या फंक्शन है, लिखा है present in chlorophyll and help in photosynthesis, ये क्लोरोफिल का एक कंपोनेंट होता है। देन उसके बाद में एक एंजाइम होता है जिसको अपन बोलते हैं एटीपी सिंथेटेज, उसका भी ये कंपोनेंट होता है और उसका फंक्शन होता है एटीपी फॉर्मेशन, एटीपी एडीपी है ना, उनमें ये हेल्प करता है। तो जो एटीपी से एडीपी बन रहा है, एनर्जी प्रोडक्शन हो रहा है, या उसमें जो एंजाइम यूज आ रहा है, यानी इसका उल्टा मतलब एडीपी और आईपी मिलकर के एटीपी बना रहे हैं, तो इनका कंपोनेंट कौन रहता है, एमजी रहता है, मैग्नीशियम आयन रहता है। बहुत से एंजाइम को एक्टिवेट करता है, इसलिए एज ए एक्टिवेटर यूज आता है। इंफॉर्मेशन कैरियर है, मतलब एज ए जैसे मैसेंजर होते हैं आयंस, जैसे कैल्शियम था वैसे ये भी as a secondary messenger use आता है। देन अपनी जो बोन्स वगैरह होती हैं, जो स्केलेटन का पार्ट होता है, उसके अंदर calcium, magnesium, carbonate and phosphate present होते हैं, तो ये उसका भी पार्ट बनता है। और बहुत से एंजाइम्स है उसके ये पार्ट बनता है, जैसे kinase, enolase, dehydrogenase and ATP synthetase. Okay, next है फॉस्फोरस। फॉस्फोरस अपने स्केलेटन में प्रेजेंट होता है, एटीपी का कंपोनेंट होता है, और अपनी जो सेल मेम्ब्रेन और अपने जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं उसमें फॉस्फोरस प्रेजेंट होता है। सेल सेल मेम्ब्रेन में फॉस्फोलिपिड होता है, उसमें फॉस्फोरस होता है, तो ये इसके कंपोनेंट बनाते हैं। मॉलिब्डेनम की बात करें तो ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर में हेल्प करता है। जो ईटीएस होती है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, उसके अंदर मॉलिब्डेनम का यूज होता है। Conversion of N2 to ammonia यानी नाइट्रोजन फिक्सेशन जो होती है उसके अंदर भी मॉलिब्डेनम वर्क करता है। ठीक है, नाइट्रोजिनेज एंजाइम यहाँ पे यूज आता है, जो नाइट्रोजन को उसके कंपाउंड फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। नाइट्रोजिनेज एंजाइम का ये पार्ट रहता है, कोफैक्टर के फॉर्म में यूज आता है। फिर आता है कोबाल्ट। कोबाल्ट जो है वो जो साइनोकोबालामिन होता है, जिसको अपन विटामिन बी ट्वेल्व बोलते हैं, उसके अंदर कोबाल्ट प्रेजेंट होता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है वैसे। फिर आता है एम एन मैग्नीज, इसका वर्क है इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करना। फोटोसिंथेसिस के अंदर इसका यूज आता है, जिसके अंदर जो वाटर की स्प्लिटिंग होती है, हिल्स रिएक्शन जो बोलते हैं, उसके अंदर ये प्रेजेंट रहता है। उसकी प्रेजेंस में ही वाटर की स्प्लिटिंग यानी जल का अपघटन होता है, हिल रिएक्शन परफॉर्म होती है। देन उसके बाद में लिखा हुआ है it is part of OEC, oxygen evolving complex in P S second system. Means ये वही है जो पी एस सेकेंड सिस्टम होता है। फोटोसिंथेसिस आपने जब चैप्टर पढ़ोगे या पढ़ लिया है, तब जब आपने फोटोसिंथेसिस सॉरी जब आपने फोटोसिंथेसिस वाला चैप्टर पढ़ा है तो उसके अंदर जब भी आपने उसकी साइक्लिक सॉरी उसकी ए साइक्लिक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टरी सिस्टम पढ़ा है, तो इसमें पी एस सेकेंड से रिलेटेड होता है वाटर की स्प्लिटिंग होना। मतलब वहाँ पे वाटर स्प्लिट होता है, एच टू टूटता है हाइड्रोजन आयंस और ऑक्सीजन में। तो ये जो ऑक्सीजन यहाँ से इवोल्व होती है, तो ये जो रिएक्शन होती है इसको हिल रिएक्शन बोलते हैं या स्प्लिटिंग ऑफ वाटर बोलते हैं, जल का अपघटन। इसके अंदर एम एन जो है वो प्रेजेंट रहता है, एम एन जो है वो प्रेजेंट रहता है। तो यहाँ पे ये इसका कंपोनेंट भी रहता है ओ ई सी का भी। क्लियर। नेक्स्ट है आर्जिनेज एंजाइम होता है, उसमें भी मैग्नीज जो है वो प्रेजेंट रहता है। नेक्स्ट अपन बात करें जिंक की, तो कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम जो कि आरबीसी के अंदर प्रेजेंट होता है उसका ये कंपोनेंट रहता है।
ये इंपॉर्टेंट है भैया, ध्यान रख लेना। नेक्स्ट है कॉपर। कॉपर क्या है? एक एंजाइम है, टायरोसिनेज एंजाइम, जो कि मेलेनिन सिंथेसिस में हेल्प करता है। क्लियर? तो कॉपर उसमें है। देन उसके बाद में हीमोसाइनिन, उसका ये कंपोनेंट बनता है। आयोडीन की बात करें तो आयोडीन थायरोक्सिन हार्मोन बनाने में हेल्प करता है। और निकल की बात करें तो ये यूरिएज एंजाइम के लिए रिक्वायर्ड होता है। क्लियर? तो ये कुछ इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हो गए और ये उनके फ़ंक्शन हो गए। सेल के अंदर अपन बात करें तो जो एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं उनका ये होता है सबसे ज़्यादा पोटेशियम, फिर सोडियम और देन कैल्शियम। तो this is all about of inorganic substances of biomolecules. Next lecture में अपन ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स की बात करेंगे। Thank you so much.